Good morning students, welcome to adaptive learning. हमने लास्ट लेक्चर Useful Microbes के बारे में जान लिया, एक बहुत अच्छी चीज़ हमने सीखी एंटीबायोटिक्स के बारे में हम जान लिया, पर आज हम सीखेंगे कुछ बैड ऑर्गेनिजम्स के बारे में, बैड microbes के बारे में। तो now this battle is good versus bad. अब गुड तो देख लिया, सब अच्छी अच्छी चीज़ें microbes के बारे में मैंने आपको बता दी, बट कुछ बैड भी हैं और बहुत बैड हैं क्योंकि तबीयत खराब हो जाती है, लोग डिजीज़ हो जाती है लोगों को। तो लेट्स अंडरस्टैंड कि क्या क्या लोगों को तो इन एडिशन की डिजीज़ हो रही है, लोग बीमार भी पड़ रहे हैं, बट ये हमारी कई चीज़ों को भी ख़राब कर देते हैं, ये जो बैड microbes हैं। तो लेट्स स्टार्ट कि ये कैसे करते हैं और इनमें क्या क्या है, इनके नाम तो जान लें आज बैड ऑर्गेनिजम्स के, ताकि आगे चलकर आप उनसे दूर रहो। तो पहला हम सीखेंगे harmful micro organism, that is fungi. अब फंजाई में क्या है, फंजाई को दिखाने के लिए, समझाने के लिए I am going to show you this slide. ऐसा कुछ देखा है आपने रेनी सीजन, सीजन में कुर्सियों पे जो लेदर की कुर्सियाँ रहती हैं या जो जूट बैग रहते हैं, कभी कभार शूज़ पर भी ऐसे वाइट कलर के पैच पड़े हुए रहते हैं। ये क्या है बच्चों? फंजाई हैं, ये हार्मफुल है हमारे लिए। अब देखते हैं ये क्या है। These are the, these, these fungi are the, इनके जो माइक्रोस्कोपिक जो स्पोर्स होते हैं, they are present in the air, all over there. क्यों भाई, क्यों प्रेजेंट है एयर में? बिकॉज मैंने आपको microbes के जब कैरेक्टर्स बताए थे तो मैंने उसमें आपको पहले ही बोला था कहाँ पे प्रेजेंट है ये, हर जगह, एवरीवेयर, एयर, सॉइल, वाटर। तो अब ये एयर में इनके जो फंजाई हैं, इनके माइक्रोस्पोर स्पोर्स जो है इनके प्रेजेंट हैं, जो कैसे दिखते हैं, माइक्रोस्कोपिक प्रेजेंट है। If there is a sufficient moisture, इनके स्पोर्स क्या हो जाएंगे, जर्मिनेट हो जाएंगे। And that's why cotton fabric, gunny bags, leather और इवन वुड, वुडन आइटम्स पे क्या हो जाते हैं, अगर उनको मॉइस्चर मिला तो प्रॉपरली इनके स्पोर्स को क्या करना है, जर्मिनेट करना है, और ये क्या हो जाएंगे अपने आप, बस इनकी ग्रोथ चालू हो जाएगी और आपको किस रूप में दिखने लगते हैं, इस तरीके से। अब ये क्या करते हैं, अब ये भी देख लो, the fungal hyphae, hyphae, hyphae is something called as, I can say, fungi का फाइबर उसको बोलते हैं। अब ये क्या करेंगे, इनको ग्रोथ करनी है, इनको भाई अगर इनको ग्रोथ करनी है तो इनको क्या चाहिए, खाना चाहिए, न्यूट्रिशन चाहिए। कहाँ से मिलेगा, जहाँ पे ग्रो हो रहे थे। तो गनी बैग और यहाँ पे जाके बैठ गए, अपना स्पोर को जर्मिनेशन कर लिया। क्यों? क्योंकि मॉइस्चर कंटेंट है, इसलिए मैंने आपको बोला रेनी सीजन। अब मॉइस्चर कंटेंट है, गए वहाँ पे चिपक गए, अब न्यूट्री-, न्यूट्रिशन चाहिए तो क्या करना है, डीप पेनिट्रेशन इनका चालू हो गया उस बैग में। उससे क्या होगा, उनको क्या मिलेगा, न्यूट्रिशन मिलेगा, and they are able to reproduce.
This causes the material to become weak. अरे उसका सब न्यूट्रिशन ही खा लेगा अगर वो फंजाई, तो जाहिर सी बात है ना पूरा मटेरियल वीक हो जाएगा। As a result gunny bags, leather items like shoes, purse, belts on which the fungi has grown did not, do not last long. ज़्यादा दिन नहीं चलते, ज़्यादा दिन टिकते नहीं है। Wooden items also get spoil. That's why इन आपके घरों में तो उसको तुरंत देखो सफाई करते रहते हैं और ये भी बोलते हैं अरे इसको मॉइस्चर लग गया। मॉइस्चर लगता है तो क्या होगा, फंजाई आके अटैक करेंगे। धीरे धीरे वो अपने न्यूट्रिशन के लिए उनको खाली खोखला कर देंगे और इससे क्या होगा, वो ज़्यादा दिन तक चल नहीं पाएँगे। तो या this is something which is I can say harmful. अब फंजाई को और अच्छे से एक्सप्लेन करने के लिए let's let's take this example only. अब ज़्यादा दिन अगर मॉइस्चर रहा तो ब्रेड का ही एग्जाम्पल ले लो। ब्रेड में क्या होगा, अगर ब्रेड में अगर आपने ऐसे इसको मतलब बिना किसी देख रेख के ऐसे ही ब्रेड को छोड़ दिया और उसमें रहेगा क्या, अगर मॉइस्चर अगर अच्छा मिल गया तो फंजाई अगेन उनके माइक्रोस्पोर्स क्या, उनके जो स्पोर्स हैं वो क्या है एयर में, वो आके उधर बैठेंगे और वो क्या करेंगे, अपने आप स्पोर्स क्या हो जाएँगे, जर्मिनेट। जैसे ही जर्मिनेशन हुआ दे स्टार्ट अपनी ग्रोथ, न्यूट्रिशन, और वो कौन से गंदे एक अलग सी तरीके से दिखने लगता है, दिस इट बच्चों ये ऐसे दिखने लगते हैं, सॉरी लाइक दिस, ऐसे दिखने लगते हैं। मुरब्बा और अचार में कभी कभार देखो ऐसी ग्रोथ हो जाती है और ऐसा खाना फिर खाने लायक रहेगा बिल्कुल नहीं। क्यों? क्योंकि वहाँ पे क्या हुआ है, फंजाई ने एक पॉइजनस केमिकल रिलीज किया है, तो बोलते हैं mycotoxin. Let's understand. Various species of fungi grows on food item. अभी तक तो, अभी तक तो जो मैंने बताया वो वुडन आपके मटेरियल आइटम थे, पर्स, शूज मैंने बता दी। अब खाने पे कैसे अटैक कर रहे हैं, वेरियस स्पीशीज हैं जो अब क्या करेंगे, फूड पे भी अटैक करते हैं। फॉर एग्जाम्पल आपके पिकल, मुरब्बा, जाम, sauce, chutney. They use the nutrition in this food for their growth. अभी वो खुद के लिए यूज करेंगे और रिप्रोडक्शन करेंगे। During this activity, fungi is going to release a poisonous chemical that is known as mycotoxin into the food, and food becomes poisonous, and hence on the food on which the fungi is grown cannot be eaten. आप नहीं खा पाओगे ना, खाओगे बिल्कुल नहीं, क्योंकि क्या है पॉइजनस उसमें क्या है, आपको आगे चल के कितनी उससे बीमारी हो जाएगी। तो ऐसे फंजाई जो जिस पे ग्रोन हुए हैं ऐसे फूड को खाना बिल्कुल गलत है। तो this is first example of harmful microbes, that is fungi. Now.
ये वाला क्वेश्चन मुझे आप सभी से पूछना है। Salt is applied on the inner surface of pickle jar and the pickle is covered with oil. Oil से उसको करते हैं। मम्मी जब घर पे अचार बनाती हैं तो उसमें बहुत सारा सॉल्ट डालती हैं और ऑयल जो है एकदम डूबा रहता है, सॉरी अचार जो है पिकल जो उसमें डूबा रहता है एकदम ऑयल में। क्यों बच्चों? क्योंकि ये सॉल्ट है it is a water absorb, तो ये सारा वाटर उस पिकल में से एब्जॉर्ब कर लेगा। मैंने क्या बोला था, फंगस कब आएगा? जब वाटर उसको अच्छी एक सफिशिएंट मिल गया कि भाई मॉइस्चर है, अब चलो स्पर्म्स को जर्मिनेट करा लो, तो वो मॉइस्चर उसको दो ही मत। अब वो मॉइस्चर उसको कैसे नहीं दोगे? जब आपके पास उसमें सॉल्ट रहेगा। अचार में जब सॉल्ट है तो उसने क्या किया, सारा मॉइस्चर खींच लिया। तो अचार में अभी क्या है, मॉइस्चर रहा नहीं, तो एक प्रिजर्वेटिव बन गया आपके वो अचार के लिए। Coming to the oil, oil में क्या करते हैं, जब ऑयल से उसके एक थिक लेयर बना देते हैं, ऑयल क्या करता है, कट ऑफ कर देता है ऑक्सीजन की सप्लाई को ही। तो कुछ microbes they can not grow, वहाँ पे भी ऑयल एक प्रिजर्वेटिव्स के जैसे काम करता है। इसीलिए सॉल्ट और ऑयल बहुत इंपॉर्टेंट है and they also act as a preservative. Now what are the preservatives? अभी तो मैंने आपको एक सॉल्ट और ऑयल का एग्जाम्पल दिया, और कौन से प्रिजर्वेटिव्स हैं? सॉल्ट, शुगर भी ऐड करते हैं, विनेगर भी ऐड करते हैं, sodium benzoate and sodium metabisulphite. This is important as far as your exam is concerned. Exam में क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि कौन से प्रिजर्वेटिव्स आपके फूड में यूज करते हैं। नाउ फंजाई एक ले लिया, एग्जाम्पल दे लिया, लेदर बैग का एग्जाम्पल देख लिया, खाने को खराब किया एक हार्मफुल microbes ने, वो भी हमने देख लिया। अब एक अनदर स्पीशीज देखते हैं, दैट इज अ बैक्टीरिया। और इस महान बैक्टीरिया का नाम है जो हमारे खाने को खराब कर रहा है, का नाम है क्लोस्ट्रीडियम। अब ये क्लोस्ट्रीडियम क्या है? The bacteria which spoils cooked food, पके हुए खाने को खराब करने वाले कौन है? Clostridium. Out of the hundred, इनकी एक दो स्पीशीज नहीं है, इनकी कितनी है? Hundred. Some are free living in soil, free living मतलब आराम से सॉइल में पाए जाएँगे। Some live in alimentary canal of humans and other animals, alimentary canal में भी रहते। इसीलिए तो प्रोबायोटिक्स ले रहे थे बच्चों लैक्टोबैसिलाई का, ताकि क्लोस्ट्रीडियम क्या है, हार्मफुल है। मैंने क्या बोला था, प्रोबायोटिक बटर मिल्क खाते हो तो अच्छे गुड बैक्टीरिया रह जाते हैं और हार्मफुल बैक्टीरिया डिस्ट्रॉय हो जाते हैं। हार्मफुल बैक्टीरिया कौन है? क्लोस्ट्रीडियम। प्रोबायोटिक्स ले रहे हो, बटर मिल्क ले रहे हो, नॉर्मल उसको लेते हो तो हार्मफुल बैक्टीरिया मर जाते हैं। और उसका ही एक एग्जाम्पल है क्लोस्ट्रीडियम।
Now these bacteria, थोड़ा इनका देख लें कि दिखते कैसे। These bacterias are rod shaped and produce bottle shaped endospores in the adverse condition. One special, बड़े स्पेशल हैं अबाउट द, uh, ये bacteria because they can not withstand to the normal oxygen level of the air because they all are anaerobic. Anaerobic मतलब फॉर एनर्जी प्रोडक्शन उनको ऑक्सीजन की ज़रूरत नहीं है। नाउ अब ये क्लोस्ट्रीडियम जो है कुक्ड खाने, this is this this is the second example of the harmful bacteria. तो पहला हमने क्या देखा, फंजाई देखा, फिर हमने क्या देखा, क्लोस्ट्रीडियम देखा। तो ये हो गया। अब इनको छोड़ के, अभी फंजाई और क्लोस्ट्रीडियम को छोड़ के there are different microbes which are responsible for many many lethal disease also, इससे लोगों की जान भी जाती है और गई भी है। वो ये microbes की रेंज है फ्रॉम प्रोटोजोआ, फंजाई, वायरस। तो आज हम कुछ एग्जाम्पल्स देखेंगे। तो let's start the spread and prevention of disease. आज आप में एक आपकी बुक में लास्ट पेज पे चैप्टर के अंत में एक चार्ट दिया हुआ है जिसमें पैथोजन है, प्रिवेंट कैसे करते हैं, प्रिवेंट डिजीज़ का स्प्रेड कैसे होता है और डिजीज़ का नाम क्या है, एक ऐसा चार्ट दिया गया है। इनको आपको पढ़ना है, इनको समझना है और कौन-कौन से ऑर्गेनिजम्स हैं जो हार्मफुल है वो आपको याद करना है। तो आपको पहले याद हो जाए फंजाई और एक याद हो गया आपको bacteria that is Clostridium. Now अभी आगे कुछ ऑर्गेनिजम्स को हम देखेंगे और बच्चों इनको आपको याद करना है, ना बिल्कुल नहीं करनी, याद होगा अगर आप इसे अच्छी तरीके से पढ़ोगे। तो लेट्स अंडरस्टैंड। अगर ये बैक्टीरियाज हैं, वायरस है, तो बहुत सारी बीमारी है and that's why this man is so sad because he is also suffering from a disease which is caused by a microbes. Let's understand. अभी ये तो बहुत सभी ने देखा होगा, डेंड्रफ, रिंग वॉर्म्स, इस ये क्यों होता है, इसका पैथोजन क्या है? पैथोजन मतलब जिसने ये डिजीज कॉज की। पैथोजन यहाँ पे जब मैं बोल रही इसका मतलब इनके कारण डिजीज हुई। पैथोजन इसमें क्या है पता है बच्चों? फंजाई है। अब ये होता कैसे होगा ये भी जान लो। इट कॉन्टैक्ट, इसमें क्या होता है, अगर आप इन्फेक्टेड, जिसको पहले से ही ये समस्या होगी, उसके अगर कांटेक्ट में आप बहुत देर तक, बहुत दिनों तक हो, और I can say उसकी जो बिलोंगिंग्स है, लाइक उसके कपड़ों से भी अगर आप उससे कांटेक्ट में आए तो आपको भी ये होने की चांस बढ़ जाते हैं। अब प्रिवेंटेशन क्या करोगे? अभी मैंने प्रिवेंटेशन बाद में क्यों पढ़ाया? क्योंकि पहले जान तो लो कि मोड ऑफ एक्शन क्या है, बैठें, बढ़, बढ़ेंगे कैसे, इन्फेक्शन होगा कैसे। जब वो पता चल जाएगा तो प्रिवेंटिव मेजर्स लिखना भी आसान हो जाएगा एग्जाम में। इसीलिए अगर आपने मोड ऑफ इन्फेक्शन भी याद कर लिया तो आपको पता चल जाएगा, अच्छा इससे होता है तो मैं ये नहीं करूँगा, तो that is a preventive measure. तो यहाँ पे आपको क्या याद करना है? रोग का नाम, डिजीज का नाम, उसका पैथोजन और उसका मोड ऑफ इन्फेक्शन। अब प्रिवेंटिव मेजर्स क्या लोगे? पर्सनल हाइजीन रखोगे, जाहिर सी बात है, एक थोड़ा डिस्टेंस भी बनाकर रखोगे, and avoid contact with the infected person. ऐसा नहीं कि उसको एकदम दूर से हटा लिया या उसको उल्टा सीधा बोलने लगे, बिल्कुल नहीं, बट या you have to make some distance and या personal hygiene should be maintain. Now second, malaria, very dangerous. इसमें पैथोजन कौन ही लेके आता है रोग हमारे पास? एक protozoa, mosquito bite. Mode of action क्या है? मच्छर काटना से होता है। एंड यस, अनक्लीन, गंदगी जो जहाँ पे जिस सराउंडिंग में बहुत सारी गंदगी होगी वहाँ पे ऐसे मच्छर ज़रूर पाए जाए, मच्छर ऐसे मच्छरों का एक बोलते हैं ना आतंक रहता है, मच्छर होंगे वहाँ पे। अब इनका प्रिवेंटिव मेजर्स क्या होगा? मैंने क्या बोला, अनक्लीन सराउंडिंग है तो मतलब पहले उसको क्लीन कर लो, cleaning of surrounding and prevent, और बोलते हैं ना स्टैग्नेशन, मतलब पानी का जमा होना वो रोको, कंट्रोलिंग मस्कीटो, मस-, मच्छरों को रोको। तो बहुत सारे आपके पास चीज़ें हैं जिससे मस-, मच्छरों को मारा या उनकी, उनको रोका जा सकता है, तो वो करो। अब मलेरिया के बारे में मैं कुछ एक्स्ट्रा भी आज बताती हूँ आपको। क्या होता है, मैंने क्या बोला, प्रोटोजोआ कॉज करता है। तो एक जो है उसमें कौन सा है, एक पैरासाइट है जिसको बोलते हैं प्लाज्मोडियम। प्लाज्मोडियम क्या होता है, एक मच्छर के पास उसमें वो गया, मतलब वो प्लाज्मोडियम जो है it is present in a infected mosquito. अब ये जो इन्फेक्टेड मस्कीटो है जब एक फर्स्ट पर्सन को काटेगा, बाइट करेगा, वो क्या हो जाएगा, फर्स्ट इन्फेक्टेड पर्सन। उसके बाद क्या होगा, अभी फॉर एग्जाम्पल उस मस्कीटो ने मुझे बाइट किया तो I am the first infected person. अब धीरे धीरे क्या होगा, मेरा लीवर इन्फेक्ट हो जाएगा। जैसे ही मेरा लीवर इन्फेक्ट हो जाएगा, मेरे आरबीसी भी इन्फेक्ट होना। अब मैं क्या करूंगी, अब क्या होगा आगे चलकर जब मुझे फिर से कोई मच्छर का बाइट किया तो दैट मर-, दैट, uh, मस्कीटो जो कि इन्फेक्टेड नहीं था वो भी अब इन्फेक्टेड हो जाएगा, बिकॉज उसमें भी अब वो पैरासाइट जा चुका होगा मेरे थ्रू। तो उस, वो जाके एक सेकेंड पर्सन को करेगा जो बेचारा एकदम नॉर्मल था, अब वो क्या हो जाएगा, सेकेंड पर infected person. So now malaria is a serious infectious disease that is caused by parasite plasmodium that going to infect the RBC. First infected person के इन्फेक्टेड आरबीसी से ट्रांसफर होते जाना दूसरों में, एक कम्युनिटी स्प्रेड होता जाता है और उससे क्या हो जाता है, मलेरिया बहुत स्पीड में बढ़ता है। तो इसके लिए क्या करना है, अपने अगल बगल के सराउंडिंग को क्लीन करना है और मच्छरों को भगाने के लिए भी एक उपाय करने पड़ेंगे। नाउ कोलेरा, कोलेरा में पैथोजन कॉजिंग पैथोजन क्या है, bacteria. It comes mode of इसका इन्फेक्शन क्या है, कंटामिनेटेड फूड एंड वाटर। इसीलिए उसका प्रिवेंटेशन भी क्या है, अच्छा खाना खाओ, क्लीननेस रखो, अच्छे खाने में खाओ, तो आपको कोलेरा जैसी बीमारियां नहीं होंगी। नाउ निमोनिया, निमोनिया में क्या होता है, बैक्टीरिया है pathogen and droplets spread in in the air by the infected person, जिससे वो इन्फेक्ट, जिस पर्सन को निमोनिया हुआ है के ड्रॉपलेट से इन्फेक्ट पूरी एक सराउंडिंग को क्या कर देगा, इन्फेक्ट। इसका प्रिवेंटेशन क्या होगा, vaccination, avoiding contact with the infected person. Bronchioles का यहाँ पे क्या होता है, वहाँ पे ऑब्स्ट्रक्कल्स होते, ऑब्स्ट्रक्शंस होते हैं। नाउ वेरी इंपॉर्टेंट डेंगू, आप सबने डेंगू की एड भी देखी होगी जो गवर्नमेंट के इस पे भी आती है। डेंगू में क्या होता है, वायरस जो है वो पैथोजन है, अगेन इसका मोड ऑफ इन्फेक्शन क्या है, मस्कीटो बाइट। फिर से वही करना है, अगर मच्छरों से आ रहा है तो क्या है, क्लीनिंग ऑफ सराउंडिंग करो, प्रिवेंटिंग वाटर का स्टैग्नेशन को रोको, पानी को ठहरा के जमा के, क्योंकि वहाँ पे मच्छरों की पैदा होने की बहुत उम्मीद है, और मस्कीटो को कंट्रोल करो। Now bird flu and swine flu, virus contact with the infected bird और एनिमल, एक पर्सनल हाइजीन हाइजीन मेंटेन करनी पड़ेगी। एंड यस, जो लोग नॉन वेजिटेरियन हैं, कुक्ड मीट ये सब खाते हैं, तो प्रॉपरली पकाओ। पहली बात तो अगर ऐसी कुछ सिचुएशन आए कि स्वाइन फ्लू और बर्ड फ्लू फैला हुआ है, तो नॉर्मली ये सब चीज़ों को खाना ही नहीं, रोकना पड़ेगा। और yes, if you are also, if that time also और आफ्टर सम टाइम, ये हमेशा के लिए अपने एक प्रोटोकॉल में रख लो कि कुक्ड मीट जो मी, मीट होगा वो प्रॉपरली कुक होगा टू इंश्योर दैट या it is free from a virus. Now measles and chicken pox, again virus है, कॉन्टैक्ट विथ इन्फेक्टेड पर्सन होना होगा तो ये प्रॉब्लम होगी, उसकी वैक्सीनेशन होती है। तो कंटामिनेटेड वाटर से भी अन, पानी अच्छा रहना चाहिए, खाना अच्छा रहना चाहिए। अभी मैं आपको ना थोड़ा सा इसका डिफरेंस बता देती हूँ, चिकन पॉक्स एंड मीसल्स का एग्जाम्पल। इसमें जो पैच जो आपको मैं बोल रही हूँ ना, रेड स्पॉट दिखते हैं, उसके, उससे फर्क पड़ेगा कि आपको चिकन पॉक्स है या मिसल्स है। अभी लेट्स अंडरस्टैंड कि दोनों में फीवर रहेगा। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे लिखा है red spot first appear on the chest, face and back. पहले रेड स्पॉट कहाँ पे स्टार्ट होंगे चिकन पॉक्स में आना? चेस्ट पे, फेस पे और बैक पे। Whereas in case, in case of measles they are first appear on the forehead. तो जब फोरहेड पे शुरुआत होती है तो क्या है? मीसल्स है। और अगर बैक पे, फेस पे है तो क्या होगी? चिकन पॉक्स। इनका क्या है cause? Is caused by virus and yes vaccination कराना पड़ता है इसका चिकन पॉक्स का। Now influenza. Influenza is also caused by virus. It is mode of infection. कैसे फैलता है एक दूसरों में? अगर आप किसी इन्फेक्टेड पर्सन के कांटेक्ट में। Personal hygiene and avoid contact with the infected person. Now AIDS. AIDS थोड़ा सीरियस है और बहुत ही अलग इसका एक मोड ऑफ ट्रांसमिशन भी है। वायरस है अगेन, एच आई वी एक है ही वायरस, इसको एड्स को वही बोलते हैं H I V virus. Through blood and semen of infected person and milk of, अगर if mother is also suffering from the AIDS के बेबी को भी, क्योंकि वो उसकी मिल्क पे डिपेंडेंट होगा बेबी, उधर भी एड्स होने की चांस होते हैं। Safe sexual contact, avoid, avoid reuse of needles and injection. इसके लिए हॉस्पिटल में जो आपको इंजेक्शन सब कुछ लगती है, not for H I V only, for everything. जब आपको सेफ्टी मेजर आपके लिए जाते हैं तो आपको जो नीडल और ये सब स्टराइल रहती है। स्टराइल मतलब in Hindi I can say अनछुई, कोई भी उसको पहले टच नहीं किया रहता, मतलब completely free from any contaminants, क्योंकि उस, वो क्या होगी, वो वैक्सीन और आई कैन से वो निडल डायरेक्टली आपके ब्लड में जाएगी, तो अगर वो कंटामिनेटेड रही तो मे बी आपको बहुत अलग कुछ डिजीज़ हो सकती है। Now at the end hepatitis and leprosy. Hepatitis जो है वो वायरस है, फूड और पानी के कारण होता है, उनको क्लीन करोगे। और लेप्रोसी जो है long term with a contact infected person, और इसका जो है पैथोजन है एक बैक्टीरिया। अब क्या करना है, इस आंसर को पूरे फ्लो चार्ट को याद कैसे करना है, ये आपका अभी सबसे बड़ा टास्क है।
फंजाई और क्लॉस्ट्रीडियम याद हो गए हार्मफुल के लिए, वो अभी तुम्हारे दिमाग से नहीं निकलेंगे। फिर ये चार्ट को क्या करना है, डिवाइड कर लेना है। पहले याद कर लो वायरस के कौन से हैं, फिर बैक्टीरिया का कौन से है, फिर प्रोटोजोआ का कौन से है। सारे पैथोजन को पहले लाइन में लगाओ और आपकी टेक्स्ट बुक में ऐसे ही लगे हुए हैं। वायरस को साथ में रखो, पैथोजन फिर प्रोटोजोआ रखो और फिर बैक्टीरिया रख लो। फिर सबकी बीमारियाँ पढ़ लो कि कौन कौन सी हैं। अब मलेरिया है तो आपको तुरंत हिंट लग जाएगा मस्कीटो, डेंगू मस्कीटो, वो जो जो हिंट लगता जाएगा पहले उसको जो सरल याद करो उनको साइड में रख लो और उसके बाद सबसे पहले फोकस करो पैथोजन के बाद सबसे पहले फोकस किस पे करोगे, नेम ऑफ द डिजीज, और उसके बाद मोड ऑफ इन्फेक्शन। ऑटोमेटिकली जैसे मोड ऑफ इन्फेक्शन याद हो जाएगा, प्रिवेंटिव मेजर्स याद हो जाएगा। So this is about the harmful microbes. I have made one slide for you. Now you also can update this list. जो मैंने लिस्ट बताई, hepatitis, leprosy, chicken pox, swine flu, bird flu, आप भी अब अपडेट कर सकते हो because now you know, because ये जो आपकी लिस्ट है it is not updated. अब during this pandemic you can also add corona virus into it and what is the source of infection, कैसे होता है एंड हाँ इसका प्रिवेंटेशन कैसे कर सकते हैं। So you also now, now you also can update this list of harmful microbes. So this is the important of this chapter. आज के इस पेंडेमिक स्टेज में भी आप अपने से एक एग्जाम्पल खुद से पता कर सकते हो, बिकॉज ये एग्जाम्पल को ना आपने अच्छी तरीके से समझा है, बट उसके साथ आपने उस इस पूरे इस, अ, पेंडेमिक सीजन में उस वायरस के साथ आपने क्या की है, फाइटिंग, और आपको पता है कि उसके प्रिवेंटिव एक्शन क्या होने चाहिए, that is social distancing. So keep update, update this list and be safe, stay safe. Thank you.